नमस्कार, एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर का जो अब तक का काम किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। और अगर आप भी 30 फीट बाई 35 फीट का आसपास का साइज में अपने लिए घर बना रहे हो या फिर घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हो तो आप इस वीडियो को देखिएगा, आप बहुत कुछ सीख सकते हो। किस तरीके से इसे बनाया गया है, क्या इसका हाइट रखा गया है, प्लिंथ लेवल का कितना हाइट है, लिंटर लेवल का क्या हाइट रखा गया है इस घर का छत के लिए, कितना छज्जा निकाला गया, अंदर में किस तरीके से काम किया गया, पूरा जानकारी मैं आप लोग को आज देने वाला हूँ। सबसे पहले स्टार्ट कर लेंगे साइज़ से। तो इस घर को लगभग 30 फीट बाई 35 फीट में बनाया जा रहा है। इस घर का जो फर्श का लेवल है, ये जो रोड आप देख रहे हो, ये जो रोड का लेवल से लगभग एक से डेढ़ फीट के आसपास में ऊंचा यहाँ पे रखा गया गया है। उसके साथ साथ बात कर लिया जाए कि आखिर ग्राउंड के लेवल से कितना ऊंचा रखा गया है, तो देख सकते हो साढ़े तीन से चार फीट के आसपास में इससे ऊंचा रखा गया है। काफ़ी अच्छा हाइट माना जाता है। जो आपके घर के अगल बगल से जो रोड जाता है उससे अपने घर का ये जो फर्श वाला लेवल है लगभग दो से ढाई फीट के आसपास में ऊंचा कर लेते हो तो और भी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे माना जाता है। यहाँ पे देख सकते हो डेढ़ से दो फीट के आसपास में ऊंचाई से रखा गया है। इसके साथ साथ बात कर लिया जाए कि ये जो प्लिंथ का बीम है इसका साइज़ क्या है और इसमें कितना सरिया का प्रयोग किया गया है, तो इसका डेप्थ का बात कर लिया जाए कि इसका जो गहराई है वो कितना है, तो गहराई इसका 10 इंची रखा गया है और जहाँ पे ब्रिक वर्क किया गया है ये उसे 9 इंची रखा गया है। मतलब 9 इंची बाई 10 इंची का यहाँ पे प्लिंथ बीम का काम है वो किया गया है, ना सिर्फ बाहर में बल्कि अंदर में भी। अभी मैं आपको चलकर दिखाने वाला हूँ। साथ में बात कर लिया गया है कि अब बात कर लिया जाए कि कितना इसमें सरिया का इस्तेमाल किया गया है, तो चार सरिया का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है बारह एम एम का, ये देख सकते हो। और अगर आप एक से दो तला तक घर ले जाते हो तो ये साइज़ काफ़ी अच्छा माना जाता है और चार सरिया का जो बारह एम एम का सरिया है उससे आपका काम चल जाता है। इसके साथ साथ बात कर लिया जाए कॉलम का, तो देख सकते हो कॉलम का कास्टिंग में यहाँ पे फिनिशिंग वो नज़र नहीं आ रहा है। बहुत सारा हनीकॉम्ब वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ये देख सकते हो नीचे से लेकर ऊपर तक कुछ इस तरीक़ा से हनीकॉम्ब यहाँ पे आ चुका है। तो इससे आपको बचना चाहिए, ढलाई के दौरान अच्छे तरीक़ा से कंक्रीट बनाना चाहिए, उसके साथ साथ वाइब्रेटर का प्रॉपर इस्तेमाल करना चाहिए। कॉलम का साइज़ का बात कर लिया जाए तो इससे भी 10 इंची बाई 10 इंची का साइज़ में ही रखा गया है और इसमें भी चार सरिया का प्रयोग किया गया है। बारह एम एम का फुटिंग का बात कर लिया जाए तो यहाँ पे मिट्टी के अनुसार साढ़े तीन फीट बाई साढ़े तीन फीट का जो फुटिंग है वो इनफ है और इसके लिए चार फीट बाई चार फीट का आप गड्ढा आपको खोदना होता है। मतलब जितना भी आपको फुटिंग करना है कम से कम छः इंची चारों तरफ से आपको क्लियर रखना चाहिए, ताकि जब आप लेआउट करते हो कॉलम के लिए तो आपको इधर उधर घसकाने में किसी भी तरह का दिक्कत ना हो, इसलिए गड्ढा है वो थोड़ा ज़्यादा खोदा जाता है। तो इस तरीके से इस घर का जो काम है कॉलम और बीम का किया जा रहा है। और इस कॉलम का साइज़, इस बीम के साइज़ के साथ अगर आप घर बनाते हो तो दो तला तक आप मैक्सिमम ले जा सकते हो। उसके साथ साथ बात कर लीजिए साइड व्यू को, तो कुछ इस तरीक़ा से साइड भी है, उधर आपको मिल जाता है विंडो जो कि बॉक्स नंबर डिजाइन के साथ साथ ऊपर में सिंपल छज्जा के साथ यहाँ पे काम किया गया है, आप देख सकते हो। तो ये तो था दोस्तों साइड व्यू। अब आते हैं फ्रंट की तरफ, तो देखिए कुछ इस तरीक़ा से इसका फ्रंट व्यू रखा गया है। सामने की तरफ तीन से साढ़े तीन फीट के आसपास का छज्जा निकाला गया है। साथ में ये जो कैंटिलीवर बीम है उसे बाहर की तरफ निकाला गया है। देखिए जो फ्लोर बीम है कुछ इस तरीक़ा से बाहर निकाला जाता है ताकि ये आपका जो छज्जा बाहर निकला हुआ है उसको सपोर्ट मिलता रहे, बाद में क्रैक्स या फिर टूटने का संभावना न रहता है। इसके साथ साथ बात कर लिया जाए लिंटल बीम का, तो देख सकते हो घर का फर्श से सात फीट की ऊंचाई में लिंटल बीम दिया गया है, जबकि सवा दस फीट के आसपास का हाइट में इस घर का ये जो छत है उसे दिया गया है। दस फीट से कभी भी आपको अपने घर का जो छत है उसे कम नहीं रखना चाहिए, सात फीट में लिंटल बीम को दिया जाता है। देखिए लिंटल में इस तरीक़ा से छज्जा यहाँ पे दिया गया है ताकि यहाँ पे जो झपास है वो भी ना आए और उसके साथ साथ एक अच्छा डिज़ाइन के साथ यहाँ पे आप चाहो तो स्लोप वाला काम भी करवा सकते हो या फिर कलर के बाद आपको एक अच्छा डिज़ाइन मिल सकता है। बार बार देखिए यहाँ पे छज्जा दिया जाता है खिड़की के लिए, फिर इंट्रेंस गेट वहाँ पे, फिर उधर दो विंडो है, तो उसके लिए एक ही बार में यहाँ से वहाँ तक छज्जा दे दिया गया है ताकि कट न लगे और आपको एक अच्छा डिज़ाइन मिल जाए। तो इस तरीक़ा से इस घर का जो काम है वो किया जा रहा है। अभी मैं आपको बाहर से दिखा रहा हूँ, अंदर लेकर चलूँगा कि आखिर किस तरीक़ा से इस घर का जो काम है वो किया जा रहा है। आप बहुत कुछ इसे देखते हुए सीख भी सकते हो। ये देखिए कुछ इस तरीक़ा से इस घर का फ्रंट व्यू को रखा गया है। चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं कि अंदर में आखिर किस तरीक़ा से काम किया जा रहा है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अंदर, देखते हैं कि किस तरीक़ा से यहाँ पे काम किया जा रहा है। ये इस घर के लिए मेन एंट्रेंस है जो कि चार फीट बाई चार सात फीट का रखा गया है, जहाँ से आप घर में प्रवेश करते हो। जैसे ही घर में आप जाते हो, एंटर करते हो तो आपको मिल जाता है एक हॉल। ये देख सकते हो कुछ इस तरीक़ा से हॉल है। हालांकि यहाँ पे बल्ली वगैरह लगा हुआ है, सेंटरिंग का काम जो छत के ढलाई के समय लगाया गया था उसे हटाया नहीं गया, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोग को बता सकूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको मिल जाता है हॉल, इधर आपको मिल जाता है इस घर के लिए सीढ़ी और दोनों तरफ से रूम है, एक उधर भी रूम है और एक इधर भी रूम है। उसके साथ साथ आप इधर ये जो आप जगह देख रहे हो ये किचन के लिए एलोटेड किया गया है। देखिए कुछ इस तरीक़ा से यहाँ पे इस घर के लिए बनाया गया है किचन, एल शेप का किचन प्लेटफॉर्म बनाया जा रहा है। ऊपर में भी छज्जल बनाया जा रहा है ताकि किचन से संबंधित आप सामान रख सको। यहाँ पे कुछ आपको खाली जगह मिल जाता है। फिर उधर मैंने बताया कि रूम बनाया जा रहा है। इसके साथ साथ ये है इस घर के लिए सीढ़ी रूम।
इधर है रूम, ये देख सकते हो कुछ इस ढंग से बनाया जा रहा है। उसके साथ साथ सीढ़ी के इस साइड भी आपको मिल जाता है एक रूम इधर, और उसके साथ साथ एक रूम और इधर आपको मिल जाता है। और दोनों के बीच में कुछ इस तरीके से कॉमन टॉयलेट बाथरूम बनाया जा रहा है। तो एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ, चलिए जैसे इसका जो सेंटरिंग का काम है उसे हटाया जाएगा, जो बांस बल्ली है जो भी हटाया जाएगा, फिर से मैं आप लोग के लिए वीडियो लाऊंगा, दिखाऊंगा। यहाँ से घर में एंटर करते हो, उसके साथ साथ ये बड़ा साइज का मिल जाता है आपको हॉल, इधर आपको मिल जाता है पहला बेडरूम, उधर मिलता है दूसरा बेडरूम, ये दोनों को बीच में मिल जाता है कॉमन टॉयलेट बाथरूम अंदर में। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको मिल जाता है बिल्कुल क्लॉकवाइज बना हुआ सीढ़ी, आप देख सकते हो। उसके साथ साथ इधर आपको मिल जाता है इस घर के लिए तीसरा रूम, यहाँ पे आपको मिल जाता है किचन, और किचन के जस्ट बगल में आपको कुछ खाली जगह मिल जाता है। तो इस तरीका से इस घर को बनाया जा रहा है, जहाँ पे एक बेडरूम, दो बेडरूम, उसके साथ साथ सीढ़ी, उधर कॉमन टॉयलेट बाथरूम, ये तीसरा बेडरूम, यहाँ पे किचन, कुछ खाली जगह आपको मिल जाता है। तो इस तरीका से ये जो घर है इसे बनाया जा रहा है, आप आसानी के साथ देख सकते हो। और जैसे ही इसका काम है वो आगे बढ़ेगा, जैसे कि इस घर का डिसेंटरिंग किया जाएगा, प्लास्टर किया जाएगा, वैसे वैसे मैं आप लोग के लिए स्टेप वाइज वीडियो लाता रहूँगा ताकि आप लोग को और भी ज़्यादा हेल्प किया जा सके, आप बहुत सारा आइडिया भी ले सकते हो। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बहुत ही जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।